नमस्कार मैं सननत कुमार पांडे व्याठ्याता इलेक्रोनिक्स इंजिनरी गौर्वर्नेंट पॉलिटेक्निक लखनौू प्रिंस्पल आफ कॉम्निकेशन इंजिनरीं की इस वीडियो श्रिंखला में एक बार फिर से सबका स्वागत करता हूँ आज की लेक्चर में हम लोग इस सब्जेट की यूनिट 4 डिसकस करेंगे जो की प्रिंस्पल्स आफ एम माडूलेटर पर आधारित है आज का लेक्चर इस सब्जेट की श्रिंखला में लेक्चर नमबर 10 होगा तो आएए स्टार्ट करते हैं इस नई यूनिट को आज के लेक्चर में बेसिकली हम लोग प्रिंस्पल्स आफ एम माडूलेटर सर्किट को डिसकस करेंगे और एम माडूलेटर सर्किट में बेसिकली इसके डाइग्राम और इसके वर्किंग ऑपरेशन्स कैसे गवर्न होते हैं उन चीजों को हम चर्चा करेंगे और आज basically हमको AM modulator में जो हमारे syllabus में है that is collector and base modulator, square law modulator and balance modulator. तो इस तरीके से तीन modulator हम लोगों को पढ़ने हैं because it is a balance law modulator. तो तीन modulator हम लोगों को पढ़ने हैं और आज के lecture में हम लोग basically जो है वो जो discuss करने वाले हैं that is a collector and base modulator. तो आईए आज का lecture स्टार्ट करते हैं हम लोग. आज के lecture को स्टार्ट करने से पहले फिर वही एक बार question कि basically modulation क्या है तो जैसा हम लोगों ने last time पे भी देखा था कि operation amplitude, frequency and phase of carrier signal accordingly with the instantaneous amplitude of the message signal is called modulation. ठीक है? जो हमारी information है उसके जो instantaneous values हैं उनके विहाग पे जब हम carrier signal के amplitude, frequency या phase को परिवर्थित करते हैं तो उसी प्रक्रिया को हम लोग modulation के नाम से जानते हैं आज के lecture में हम लोग principles of amplitude modulator से related चीजे पढ़ेंगे तो यहाँ पर हम carrier के amplitude को basically जो है वो modulate करेंगे according to the message signal और यहाँ ध्यान ये रखना है कि हमारा इस दवरान frequency और phase जो है carrier का वो constant रहेगा तो modulation basically होता क्या है adding information to a carrier signal इसको कैसे करते थे जैसा हम लोगों ने देखा था कि एक हमारे पास कोई modulator होता था उस modulator पे हमारे पास RF oscillator signal radio frequency oscillator signals होते थे इस RF signal को basically हम लोग baseband signal के माध्यम से modulate करते थे और after the modulation हम लोगों को एक modulated signal प्राफ्त होता था जिसको हम लोग RF power amplifier के through amplify करके transmitting antenna की तरफ send कर देते थे तो यह सारी जो प्रक्रिया है इसमें different different जो है वो कई type के हमारे पास modulation की schemes है तो एक एक करके modulation scheme को हम लोग आज के lecture में basically discuss करेंगे तो सबसे पहले अगर basic principle की बात करें AM modulation के तो modulator circuit causes carrier amplitude to be varied in accordance with the modulating signal ठीक है circuit produce AM DSB SSB transmission methods ठीक है अब AM amplitude modulation में जैसे हम लोगों ने देखा कि हम लोग carrier के amplitude को modulate करके एक modulated signal जो है वो generate करेंगे अब यह modulated signal हमारा कई तरीके का हो सकता है जो चीज़ें हम discuss कर चुके हैं या तो simple आपका conventional amplitude modulation होगा जिसमें आपका carrier भी था और lower और upper side band भी थे फिर DSB signal है जिसमें क्या है double side band दोनों आपके side bands available है lower और upper और फिर यहीं पर आप लोग single side band के बारे में आप लोगों ने देखा था ठीक है तो various जो है वो modulation schemes को कर्चा किये हैं और कुछ में हम लोग carrier को suppress करते हैं और इस तरह से suppressed carrier चाहे DSBSE हो या SSBSE signal हम प्राफ्ट करते हैं ठीक है अब basic equation हम जब AM modulation की बात करते हैं तो हमने आप सको बताया था कि जो हमारा carrier का amplitude है basically उस हम amplitude को क्या करें vary करें on behalf of the instantaneous value of the message signal ठीक है तो इसमें first term जो है आपका amplitude है उसको amplitude को हम परिवर्तित करेंगे और after the जो हमें modulation के उपरां signal मिलेगा वो एक ऐसा signal होगा जिसका amplitude जो है वो message signal की instantaneous value के हिसाब से परिवर्तित हो रहा होगा लेकिन उसका phase और frequency क्या होंगे वो constant होंगे ठीक है अब AM modulator में जैसे हम लोगों ने देखा कि basically हम लोग क्या करते थे कोई भी एक carrier लेते थे अब एक carrier example के तोर पर हमने जैसे यहां पे ले लिया VC sin 2 pi fc तो इसमें क्या है basically हमें अगर amplitude modulation करना है तो basically carrier का जो amplitude voltage यहां पे है हम इसकी value को क्या करें change करें किसके accordingly जो है वो modulating signal की जो values हैं किसी particular time instant पे उन particular time instant के हिसाब से इसको हम time domain में क्या करें इसको modulate करें और यहां पर हमने analog multiplier ले रखा है यह आपके basically modulators कई तरीके को सकते हैं जो कि आज के lecture में हम लोग देखेंगे और फिर हम जो है अपना एक modulated signal जिसको हम BAM से represent करते हैं हम प्राप्ट कर लेते हैं ठीक है अब अगर हम इसके modulator के और concept में जाएं तो modulator के उपरांथ हमको basically मिलता क्या है कि हमें एक AM modulated signal मिलेगा इस AM modulated signal का जो carrier portion है वो carrier portion का जो fluctuation आप देख रहे हैं यह वाला portion यह basically किसके हिसाब से हो रहा है और यह envelope क्या है यही आपका message information है जो की empty है यहां पर empty हमने assume किया है कि कोई हमारा sinusoidal signal है और उसके हिसाब से हमने किसी carrier को modulate किया तो overall जो इस modulated signal का envelope है वही हमारी message को क्या कर रहा है hold कर रहा है और इसी envelope को जो है हम various demodulator के द्वारा read करेंगे और demodulator reception point पे receiver पे जो है हमने mule जो हमारी information थी उसको हम प्राप्त कर लेंगे तो तो इस सारी प्रक्रिया को करने में basically हमारे पास two types के options हैं कि एक हम जो है वो amplitude पे सारी चीजों को manage करें और amplitude के भी हाग पे manage करें और दूसरा कि हम लोग जो है frequency और phase को constant रखें और हम सारी प्रक्रिया को दो port पे एक आप आपका transmission port होगा वहाँ पे सारी चीजों को हम manage ऐसे करें कि हमारा signal successfully transmit हो और receiver पर receive हो receive होने के बाद हम उसको पुना जो है अपने मूल बूद जो हमारा message था उसको हम प्राप्त करें ठीक है तो आईए हम लोग amplitude modulators के बारे में देखते हैं कि सारी प्रक्रिया को करने में जो modulation की प्रक्रिया है उसमें amplitude को modulate करने में हमको किस type के modulator को जो है वो कब हम कौन से modulator को use कर सकते है ठीक है तो सबसे पहले basic अगर हम information की बात करें तो there are two types of amplitude modulators ठीक है first is they are low level and high level modulator ठीक है तो on the behalf of the power transmitted जो की हम power को transmit कर रहे होंगे am modulator के थुरू उसके बिहाब पे हमने यह कहा कि amplitude modulator दो तरीके के हैं ठीक है low level modulators generate am with small signals and must be amplified before transmission ठीक है तो जो low level के modulators है basically क्या है इनको हम ऐसे signal as it is provide कर देते हैं modulator के input उसमें किसी amplification की जरूरत नहीं होती before the modulation but after the modulation जब हम सब्सक्राइट कर लेते हैं modulated signal हमको प्राप्त हो जाता है तो जो हम transmitter से receiver पर signal को भेज रहे होते हैं उसको हमें amplification की जरूरत होती है ताकि जो आपका RF modulated amplitude modulation signal है वो transmitter से receiver तक successfully fully बिना high dissipation के जो है वो पहुँच जाए ठीक है फिर second type जो है आपका high level modulators produce AM at high power levels usually in the final amplifier stage of a transmitter ठीक है basically इसमें क्या है कि हमें किसी amplification की extra जरूरत नहीं होती है हम पहले से ही अपने signal को high level पर modulate करते हैं और after the modulation हम इस signal को transmitter के transmitting antenna के द्वारा जो है वो receiver की और जो है वो अग्रसारिक कर देते हैं तो इस तरीके से आपने देखा कि energy point of view से energy के level पर हम लोग basically दो तरीके के जो है amplitude modulator को study करते हैं first one is low level and second one is high level modulators ठीक है तो अब low level की हम बात करें कि low level में कौन-कौन से आपके modulator हो सकते हैं तो basically होता क्या है कि on the behalf of the elements used in the modulator circuit ठीक है modulator circuit में जब हम ऐसे कोई element नहीं use कर रहे हों जो स्वता amplification की प्रक्रिया को करा पाते हैं जैसे आपने देखा हो कि आपका डायोड होते हैं ठीक है रेजिस्टर्स हैं यह सब चीजें क्या है स्वता जो है इन में amplification की प्रक्रिया नहीं हो पाती है ठीक है और यह linear behavior show करते हैं तो हम ऐसे जो है वो modulators जो है उनको low level की category में रखते हैं और एक example हमारे पास यहां है diode modulator डायोड modulation में क्या होता है consist of a resistive mixing network a diode rectifier and an LC tuned circuit ठीक है यहां पर आपको diode मिलेगा as a rectifier काम कर रहा होगा और LC tuned circuit होगा अब इसमें जितने भी component है चाहे वो diode हो चाहे LC circuit हो ठीक है इसमें से किसी में भी यह capability नहीं होती कि कि किसी signal को सब्सक्राइब करा सकें तो इसलिए हम लोग इनको low level modulator के नाम से जानते हैं अब इसी के बिहाब पे जो है basically क्या है कि हमारे पास कई सारे options होते हैं circuits के जिनको हम low level के लिए use करते हैं जैसे अब नहीं हमने देखा की diode modulator है जिसका आप circuit अगर analysis करें तो देखेंगे कि basically इन में जितने भी component लगे होंगे चाहे वो input modulating signal के साथ जो है connected जो है वो डायोड लगे हूं रजिस्टर्स लगे हूं ठीक है modulating signal से connected जो आपके registers लगे है R1 एन R2 यह भी आपके कैसे है passive elements है ठीक है और यह register जितने भी register है वो कोई आप क्या है कि स्वता जो है वो activation की छमता नहीं रखते हैं all these are the passive elements ठीक है यहां पर आपका diode connected है तो होगा क्या कि जो हमारा modulating signal है basically उस modulating signal के हिसाब से हम अपने carrier के amplitude को क्या करेंगे modulate करेंगे और after the modulation हम क्या करेंगे AM output प्राप्त कर लेंगे with the help of the LC tune circuit का भी role है basically हम क्या करते हैं इस circuit में L और C को कुछ ऐसे परिवर्तित करके set करते हैं कि यह particular frequencies को जो है choose कर सके और उस पे यह operations perform होते हैं ठीक है जब LC oscillations में basically आप लोगोंने LC oscillator देखा होगा कि आप लोग जो है वो value of the capacitance को change करते हैं और circuit के overall impedance को क्या करते हैं manage करते हैं ठीक है तो with the help of this LC oscillator हम यहां पर AM एक amplitude modulated signal अपने output port पे प्राप्त कर लेते हैं ठीक है तो आगे देखते हैं इसी में फिर जैसे हमने यहां पर diode यूज किया हम आरे पास transistor का भी option हो सकता है ठीक है तो ट्रांजिस्टर modulation modulators consist of a resistive mixing network a transistor and an LC tune सब की ठीक है यहां पर भी the emitter based junction of the transistor serves as the diode and non-linear device ठीक है तो जैसे वहां पर diode वर कर रहा था वैसे हम transistor के emitter based junction के थुरू इसको diode के mode में operate कराते हैं ठीक है modulation and amplification occurs as base current controls a larger collector current ठीक है तो हम इसके माध्यम से जो है जो हमारा base current है वो collector current को जो है वो manage करता है और इस तरीके से हम system को जो है से एक modulation और amplification करा सकते हैं इसमें ठीक है the LC as tuned circuit oxalates to generate the missing hop cycle ठीक है basically जो हमारा sinusoidal signal है तो इसमें क्या होगा कुछ portion हमारा positive cycle के लिए active होगा कुछ negative cycle के लिए तो उसी LC tuned circuit के help से जो हमारी negative half cycle होगी या जिसको हम missing half cycle बोल रहे हैं उसको हम क्या करेंगे region rate करेंगे ठीक है तो LC tuned circuit का इसमें क्या roll है यह आपने देखा ठीक है इस circuit का diagram है कि यहाँ पर आपने जो है वो carrier को जो है और और modulating signal को connect किया किसके किसी transistor के base circle पे और यहां से जो आपने जो है वो एक voltage दे रखा है इसको excite करने के लिए उसके थुरू हम जो है इसको amplify यहां से आपका system modulate हो रहा होगा और इस circuit के द्वारा इसको amplify करके एक हम signal generate करा लेते हैं तो यह basically क्या है simple transistor modulators हैं जैसे हमने वहाँ diode का use किया था यहां पर diode की जगा हम लोग transistor का use कर रहे हैं और जब आप transistor की analysis पड़े होंगे तो देखे होंगे कि transistor को हम as a diode viewer करा सकते हैं उसके base emitter और collector का configuration कुछ इस तरीके से उसको हम manage करें तो तो इस तो इस तरीके से हमने देखा कि आपकी और यह सारी आपके जो है वो low level power generation के लिए अब हम देखते हैं कि high level em generate करने के लिए किस type के modulators की हमें आवश्यक्ता होती है ठीक है तो in high level modulation the modulator varies the voltage and power in the RF amplifier stage for the transmitter the result is high efficiency in the RF amplifier and overall high quality performance ठीक है तो basically long distance में और more efficient जो हमारा amplitude modulation network होता है उसको हम use करने के लिए basically हम high power के जो है या high level के जो हमारे em modulators हैं इनका इस्तेमाल करते हैं ठीक है तो high level के अगर हम बात करें तो इसमें क्या है कि basically हम जो हमारा transistor हमने पढ़ा ठीक है उसी में कुछ इस तरीके का configuration create करते हैं कि हमारा system क्या करें कि हमारा जो basic जो हमारा modulating signal है और carrier signal है उसको क्या करें उस हद तक amplify कर दे कि हमें जो है किसी amplifier की जरुरत हो सकता है ना पड़े अगर signal बहुत दूर तक नहीं भेजना है तो RF को हम क्या करेंगे वो transmitter से receiver पर भेज पाएंगे ठीक है और अगर low level की बात कर रहे थे तो वहां पर हमको signal को transmitter से receiver में भेजने के लिए हमें उनको modulate कराना होता था ठीक है तो यहीं पर एक example है आपके सामने collector modulator का the collector modulator is a linear power amplifier that takes the low level modulating signal and amplifies them to a high level ठीक है a modulating output signal is a modulation transformer to a class C amplifier ठीक है class C amplifier आपोंको ने पढ़ा होगा और class C amplifier का use करके हम basically क्या कर रहे है जो हमारा modulated signal है उसको हम amplify कराने का प्रयास कर रहे है ठीक है चुकि जो आपका collector modulator है इसका basically काम क्या है high level AM को generate करना ठीक है the secondary winding of the modulation transformer is connected in series with the collector supply voltage of the class C amplifier ठीक है अब आईए इसको समझते है कि basically इसमें हो क्या रहा है ठीक है तो जो हमारा amplitude modulator में जो आपके basically syllabus में है collector based modulator अगर हम collector based modulator की बात करते हैं तो है इसमें क्या कि हमारा जो collector है किसी transistor का उसके through हम signal को amplify करने का प्रयास करते हैं जब उसके हम base पे जो carrier signal connect करते हैं उसको modulate भी हम इसी carrier इसी जो है वो collector code पे ही करते हैं तो आप इसके diagram को अगर observe करें तो सबसे पहला क्या है कि आपने एक जो है वो circuit use किया जिसमें एक transistor circuit है transistor circuit में basically हम इसके base पे क्या कर रहे हैं कि हम carrier connect कर रहे हैं कर रहे हैं कोई भी sinusoidal signal हो सकता है ठीक है हम इसके base पे connect कर दिये और base से हमने क्या किया कि final class c RF amplifier के द्वारा हमने इसको क्या किया amplify कर लिया यह as a class c amplifier कर रहा है यहां पे transistor इस Q1 transistor के द्वारा हमने अपने signal को क्या किया amplify कर लिया carrier को ठीक है अब यहां पर क्या है कि second unit जो यह हमारी है यह basically क्या है microphone के थूँ कोई हम audio या कोई एक signal ऐसा लें जिसके हम signal को audio मतलब wise signal है तो हम उस audio signal को अपने voltage signal में convert कर लें उसके लिए हम लोग यहां पर microphone यूज कर रहे हैं as a transducer ठीक है माननीजे यहां कोई वाइस signal generate हो रहा है और इस वाइस signal को हम with the help of the with the help of this microphone क्या है कि इसको voltage signal में convert कर लेते हैं और voltage signal पे इसको convert करने के उपरांथ हम इसको एक modulating transformer की second जो है इसकी जो coil है उसके थूँ हम इसको कहां पर connect करते हैं एक LC circuit की थूँ है हम इसको connect कर देते हैं अपने जो है वो जो collector का जो हमारा transistor का collector port था ठीक है तो इससे क्या होगा कि हमें एक high power का जो यहां पे हमारा LC oscillator वाले port पे जो हमारा transformer का coil second ready है उससे हमें क्या होगा high power का जो है RF signal मिलेगा और यह हमारा क्या होगा EC को हम लोग transmit करेंगे ठीक है तो इस तरीके से आपने देखा कि किसी class C amplifier के द्वारा हम कैसे अपने signal को जो है वो message signal को motivate करते है ठीक है modulate करते है ठीक है तो अब EC में यह हमारा था basically इसमें जो सारा application हो रहा है किसके collector के port पे हो रहा है ठीक है अब अगर हम EC में इसको high level collector जो modulator है ठीक है अब इसमें दो चीज़ ध्यान दखने की है कि कि यहां पर हमको जो हमारा message signal है उसको हमें जो है वो क्या करना पड़ रहा है पहले तो amplify करना पड़ रहा है किस label पे modulation के label ठीक है जो हमारा यह transformer T1 यूज हो रहा है यह हमारे message signal को जो है basically क्या है amplify कर यह ही amplified signal जो है वो कहां जा रहा है वो आपका collector पे जा रहा है कि इवन transistor के जो LC port पे जो हमारा जो है वो transformer create हो रहा है उससे signal को हम क्या करेंगे modulate करेंगे अपने जो हमारा carrier signal आ रहा था जो पहले से ही क्या था amplified था तो यहां पर इसका एक यह highly linear format तो form करता है लेकिन यहां पर एक drawback है कि हमको यहां पर message signal को अपने पहले amplify करना पड़ता है high level पर फिर यहीं एक इसका दूसरा configuration आता है कि high level base modulator इसमें basically क्या करते हैं कि जो हमारा message signal था उसमें हमें किसी तरीके के amplification की दूरत नहीं है हम क्या करेंगे जो हमारा carrier signal पर जो हमारा carrier generate हो रहा था उसी carrier पर हम अपने message signal को क्या करेंगे connect कर देंगे और यहीं पर यह एक दूसरे को क्या करेंगे modulate कर लेंगे मतलब जो हमारे message की information थी वो base वाले portion पर ही जो है वो carrier को modulate कर देगी और after the modulation हम क्या करेंगे पूरे system को इस transistor के base पर provide करेंगे और यह base जो है इसको amplify करके हमको क्या करतेगा एक RF signal provide कर देगा इसके लिए antenna के लिए जो कि इसको transmit करने में suction ठीक है तो इस तरीके से आपने देखा कि एक बार आपने message signal को collector पर दिया modulation के लिए तो आपने उसका नाम दिया high level collector modulator और जब इसी signal को आपने जो है base पर दिया और आपने यहाँ देखा कि इसमें हमें amplitude modulator जो हमारा मेरे उसको amplify करने की जरुरत नहीं है क्योंकि after the modulation जो हमारा पूरा signal है वो खुद स्वता ही क्या है जो है वो collector वाले portion पर जो है इसको क्या किया जा रहा है amplify किया जा रहा और इस तरीके से high power amplify high power signal आपका जो है antenna के through transmit हो पाए गया ठीक है तो जो आपका collector वाले system का drawback था हमने यहाँ पर उसको दूर करने का प्रयास किया लेकिन इस case में होता क्या है non-linearity को maintain कर पाना उतना अच्छा नहीं रहता है या non-linearity हम easily इसमें maintain नहीं कर पाते हैं ठीक है तो अब दोनों system हमारे पास आए एक में हमें अच्छी non-linearity मिल रही थी ठीक है जो हमारा collector collector modulator था high level collector modulator जिसको भी आपने पढ़ा इसमें क्या है कि हम linearty maintain करते हैं signal को जो modulate करते हैं उसमें linearty find पाई जाती है बट अगर हम base की बात करते हैं तो यहां क्या है कि हमको basically message signal को modulate amplify करने की जरुत नहीं पड़ी लेकिन in the case of the collector जो आपका modulator था वहां पहले क्या करते थे अपने message signal को modulate amplify करते थे और amplify करने के उपरांत modulation के लिए भेशते थे बट अगर हम high label base modulator की बात कर रहे हैं तो यहां हमें system में message signal है उसको हमको अलग से amplification की जरुत नहीं होती है और हम system को जो है वो after the modulation क्या करते हैं amplify करा लेते हैं तो इस तरीके से आपने देखा कि कैसे जो है आपका जो दोनों system है वो एक के जो drawback थे उसको हमने दूसरे में remove करने का प्रयास किया और इस तरीके से हमारे पास दो system बन गया high level collector modulator और high level base modulator ठीक है तो अब हमें एक ऐसा system जो है वो तयार करें जिसमें क्या हो कि high linearity भी हो और amplitude जो हम message signal को amplify करते थे जो है हमें उसे पहले से amplify जो है modulation से पहले ना करना पड़े हैं तो इसके लिए हम लोगों ने एक circuit तयार करी जिसका नाम है हाई-level collector base modulator इसमें basically क्या है collector और base modulator जो हमने modulator अभी पढ़ा दोनों का combination है और इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो यह आपका modulating signal है इस modulating signal को सबसे पहले हम एक RF amplifier जिसके input port पे हमने oscillator signal provide किया था ठीक है हम इसको पहले क्या करते हैं माडूलेट कर लेते हैं ठीक है और modulate करने के पश्यात हम क्या करते हैं जो हमारा यह transistor इसको अगर हम transistor T1 और इसको हम transistor T2 नाम देदें तो transistor T1 और T2 के base पे signal को भेज देते हैं जो कि क्या होगा पहले से modulated होगा ठीक है तो इस modulation system से हमने यहां पर इसको system को दिया तो यह आपका collector modulator configuration है और इसी को हमने इसके base पे दिया और base से जो हमारा signal निकला उसको हमने फिर से क्या किया कि जो हमारा RFC यह circuit है जो यह oscillator circuit है basically ठीक है इसमें क्या है इसके थुरू हम अपने system के load पर जो है एक AM modulated high power जो है RF signal को जो कि हमारा amplitude modulated signal होगा इसको प्राप्त कर सकते हैं तो इस तरीके से आपने देखा कि कैसे हम circuit पे जो है different different formations जो है वो collector और base के application को create कर सकते हैं जिसके द्वारा जो है हम वो अपना जो collector modulator के drawback थे उसको हमने base modulator में remove करने का कोसिस किया और base modulator में जो drawback थे कि उसमें high linearity जो है maintain करना मुस्किल था तो हमने एक collector base modulator को तैयार किया और इसके द्वारा हम किसी high power के signal को generate कर पाने में सक्षम हुए तो इस तरीके से हमने आज amplitude modulator में basically जो है वो collector base modulator जो की हमारे syllabus का part है हमने उसको सीखा तो आज के lectures में basically हम लोगोंने amplitude modulators के बारे में पढ़ा जिसमें आपने देखा कि इसमें दो तरीके की possibility थी first type is low level AM modulators and second type is high level AM modulators ठीक है और यहीं low level के हम लोगोंने हम लोगोंने basically diode इत्यादी के circuits का use किया जिसमें स्वता amplification की capability ना हो ऐसी circuit के true अगर हम amplitude modulation करते हैं तो हमें क्या है low level के जो है AM signals prompt होते हैं और उनको transmission से पहले क्या है amplification की आवशक्ता होती है but in case of the high level amplitude modulators हम वहां किसी तरीके के amplification की आवशक्ता after the modulation नहीं होती है हमारा जो message signal है वो carrier signal को ऐसे modulate करता है कि जो हमारा output node है जहां पे हमें modulated AM signal मिलेगा वहां पे हमको एक high power का जो है AM signal प्राप्त हो रहा होगा जिसको हम transmitter से receiver पर directly भी भेज पाने में सक्षम हो सकते हैं तो इस तरीके से आज हम लोगों ने modulators के बारे में देखा और आगे के lectures में हम लोग कुछ और AM modulators के बारे में चर्चा करेंगे आज के lecture में हम लोग यहीं तक कटते हैं थैंक्यू